Good morning students, मैं dj sir classes के मंच पे एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। रामबाबू वर्मा आपके लिए स्पेशल क्लास लेकर आया हूं। रैंकिंग रैंकिंग क्लास तो आप पहले पढ़ चुके हैं, उसके बाद हमने जो आगे इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए कई सारे क्वेश्चंस के बारे में बात करी थी, एम सी क्यू बताए। इसके बाद मैं आपके लिए अच्छे अच्छे टॉपिक्स लेकर आया हूँ, अच्छे अच्छे कंसेप्ट लेकर आया हूँ। और हमारी अब जो नेक्स्ट क्लास है वो है दिशा परीक्षण। दिशा परीक्षण, इसके बारे में हमने कई कंसेप्ट पढ़े, कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ी, कई सारे मेथड्स पढ़े हैं। और हम इन सब चीज़ों के अलावा सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ पढ़ रहे थे वो थी इसके अंदर वो क्वेश्चंस। हमने दस क्वेश्चन सोल्व करे हैं, आपने मेरी क्लासेस पढ़ी है, देखा है। दस क्वेश्चंस के अलावा इसके अंदर और कई कंसेप्ट हैं, वो कंसेप्ट हम पहले ही कर चुके थे। वो कंसेप्ट बहुत ही शानदार कंसेप्ट तो हम पहले पढ़ चुके हैं उन कंसेप्ट को। वो कंसेप्ट थे direction के अंदर एंगल, तो हमने पहले बात की थी और एंगल पढ़ा था। एंगल वेरी इंपॉर्टेंट से, एंगल वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो इसके अंदर direction एक अपने आप का एक रखता है। इसके अंदर मैंने दो direction बताई थी, आप ऐसे देखेंगे इसको इस प्रकार से मैंने किया था, जैसे यहाँ पे एक बायां है और एक दायां है। बार बार ही बताना जरूरी, आप मेरी पिछली क्लासों में जाइए देखिए, आपको मिलेगा। बायां लेफ्ट है और दायां राइट है, एक लेफ्ट है एक राइट है। तो इसके अंदर आपको देखना है कि बाएं ओर चलना और दाएं ओर चलना क्या होता है। मैंने आपको एक बात बताई थी, बाएं ओर चलने का मतलब होता है, बाएं ओर चलने का मतलब होता है इसमें एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज बाएं ओर चलने का अर्थ होता है एंटी क्लॉकवाइज, और दाएं ओर चलने का मतलब होता है क्लॉकवाइज direction, क्लॉकवाइज direction आपको। अब ये जो हमारी direction है उत्तर दक्षिण, इसमें यहाँ से शुरू करते हैं, उत्तर दिशा, दक्षिण दिशा, पूरब और पश्चिम, इन दो दिशाओं के नब्बे डिग्री का एंगल होता है और हर दो दिशाओं के नब्बे डिग्री का एंगल होता है, जो यहाँ पे बताया गया।
इस प्रकार से एंगल होता है। तो बाय the way हम किसी कहाँ से स्टार्ट करते हैं, जीरो डिग्री मान लेते हैं। तो जैसे हम जीरो डिग्री मानते हैं तो बाएं ओर चलने का मतलब है आपको direction होगा एंटी क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा में। यहाँ पे आपका नब्बे डिग्री और यहाँ से यहाँ तक पहुँच, यहाँ आपका एक सौ लाइन हो गया, लाइन हो गया, एक सौ अस्सी डिग्री हो गया। यहाँ से यहाँ तक आने में दो सौ सत्तर डिग्री का एंगल हो गया। यहाँ से यहाँ आने में आपको वापस साठ डिग्री का एंगल हो गया, साठ डिग्री और जीरो, यहाँ पे जीरो डिग्री होता है, वहीं पे साठ डिग्री फिनिश होता है। तो ये एंटी क्लॉकवाइज बाएं ओर घूमने का मतलब है घड़ी की है, और दाएं ओर घूमने का अर्थ होता है घड़ी की दिशा में, सॉरी घड़ी की दिशा में ही। ये देखिए आप, इस प्रकार से आप इसको घड़ी की दिशा में चल, ऐसे देखिए आप, ये हमारा जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री, और यहाँ से यहाँ तक ऐसे चलेंगे, हम चलेंगे क्लॉकवाइज जैसे घड़ी चलती है। ये यहाँ पे नब्बे डिग्री हो गया, फिर यहाँ पे पहुँचेंगे ये एक सौ, यहाँ से यहाँ पहुँचेंगे ये आपका दो हुआ, और यहाँ से यहाँ आए ये आपका हुआ। लेकिन हमारे direction दोनों डायग्राम्स को, दोनों सिचुएशन को, दोनों कंडीशंस को देखिए आप कंसेप्ट के अंदर कि बाएं ओर चलने का मतलब है आप एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे, और दाएं ओर चलने का अर्थ होता है आप क्लॉकवाइज direction में चलेंगे। दोनों में आपको बिल्कुल डिफरेंस समझ में आ गया होगा। पर ये भी स्पेशली ध्यान रखिए कि अगर आप बाएं ओर चल रहे हैं और इस प्रकार से घड़ी की दिशा में चल रहे हैं, क्लॉकवाइज चल रहे हैं आप, तो फिर डेफिनेट है आपका निश्चित आप गलत करेंगे और गलत हो रहा है। इसलिए बिल्कुल दाएं बाएं का स्पेशल ध्यान रखें। लेफ्ट राइट में लेफ्ट साइड के लिए आपको एंटी क्लॉकवाइज चलना है, राइट साइड के लिए क्लॉकवाइज चलना है, यानी कि लेफ्ट साइड ये है आपका एंटी वाइज। इस बात को अच्छे से नोट कीजिए कि आपको लेफ्ट साइड के लिए एंटी क्लॉक चलना है एंगल में, एंड राइट साइड के लिए आपको क्लॉकवाइज direction चलना है। ये दो इम्पोर्टेंट चीज़ें आप ध्यान रखेंगे तो आप अच्छे से सोल्व कर पाएंगे क्वेश्चन को। नेक्स्ट चलते हैं इसके अंदर। अब हमारे क्वेश्चन चलते हैं किस प्रकार से इसकी बनती है।
क्वेश्चन देखिए आप, क्वेश्चन है, ये क्वेश्चंस हम पहले कर चुके हैं, सॉल्व हो चुका हमारा। जान उत्तर की ओर आठ किलोमीटर है और दाएं ओर मुड़कर सोलह किलोमीटर। इनके कंसेप्ट मैंने आपको बता चुका हूं पहले। सबसे पहले आप देखिए उत्तर में आठ किलोमीटर है, फिर दाएं ओर मुड़ रहा है और छः मीटर सोलह मीटर चल रहा है, बाएं ओर मुड़कर पाँच मीटर चला, बताओ वो फिर बाएं ओर मुड़ा और सोलह मीटर चला। आप इसमें ये देखिए बार मुड़ रहा है, एक दो तीन चार बार मुड़ रहा है, तो चार ही direction में चार बार मोड़ लेंगे इसको, कोई दिक्कत। ऐसे क्वेश्चंस आप इजीली कर सकते हैं। ये वाले क्वेश्चंस आपके पास रखे हुए हैं, मैं पहले से भी ये आपको करा चुका हूँ ये वीडियो में, आप उसमें देखिए, मेरे ऐप्स पे जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से देखिए, मेरी क्लास को देखिए, वहाँ से आपको सब कुछ मिलेगा, देख कर प्राप्त होगा। तो एंगल वाले मैं आपको कंसेप्ट बताना चाह रहा हूँ, जो एंगल के हैं, एंगल वाले जो क्वेश्चन है वो आप अच्छे से देखने की कोशिश करें। जैसे लिखा हुआ है, सोनू अपने घर से निकलकर छः किलोमीटर पूर्व दिशा में जाता है। सोनू अपने घर से निकलकर छः किलोमीटर पूर्व दिशा में जाता है, यानी कि में जा रहा है छः किलोमीटर, फिर बाएं ओर मुड़कर पैंतालीस डिग्री के कोण पर, फिर बाएं ओर मुड़ रहा है और पैंतालीस के पर चार किलोमीटर है, फिर दाएं ओर मुड़कर एक सौ पैंतीस पर मुड़ पाँच किलोमीटर है। तो बताओ अब उसका मुख क्या में है। अब वो दोस्तों कैसे भी जाए, यहाँ पे किलोमीटर साइलेंट है जो लिखा हुआ है, यहाँ पे हमारे एंगल्स के बारे में, अब उसकी direction बताने के लिए आप यहाँ पे एंगल का यूज, एंगल के लिए आप देखिए कि सोनू अपने घर से निकलकर छः किलोमीटर पूर्व दिशा में चलता है। ये छः किलोमीटर, ये पूर्व दिशा आपकी इस प्रकार से है, ऐसे देख जा सकते हैं, उत्तर है और ये पश्चिम है और ये दक्षिण। इस प्रकार से अगर आप देख तो अब पूर्व दिशा में चलता है ये, और पूर्व दिशा में चलने के बाद छः किलोमीटर चलता है और फिर बाएं ओर मुड़कर पैंतालीस के कोण पर चार किलोमीटर चलता है। यानी कि ये किस ओर जा रहा है, बाएं ओर मुड़ रहा है। अब बाएं ओर की बात करेंगे, बायां किधर, बायां एंटी क्लॉकवाइज, बाएं ओर एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे। तो दोस्तों इसका सबसे बेहतरीन तरीका है इसको सॉल्व करने का कि आप लेफ्ट साइड को लिखेंगे और आप राइट साइड को लिखेंगे, और देखिए इसमें बाएं ओर बाएं ओर मुड़कर पैंतालीस के चलता है, यानी लेफ्ट साइड में वो पैंतालीस के है और चार किलोमीटर चल के फिर दाईं ओर एक सौ पैंतीस डिग्री पर चलता है, पाँच किलोमीटर चलता है। तो बताओ अब उसका मुख किस दिशा में है? तो आपके पास सीधा सोल्यूशन है और बताओ अब उस दिशा में, तो लेफ्ट और राइट इन दोनों के डिफरेंस देखिए आप कितने डिग्री का डिफरेंस, नाइन्टी डिग्री का, नाइन्टी डिग्रीज का डिफरेंस, नाइन्टी डिग्री का यहाँ पे इन दोनों के बीच क्लास में यहाँ पे देखिए आप माइनस करेंगे कितना आया आपके पास नाइन्टी डिग्री। देखो पैंतालीस में माइनस किया तो दस, नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री बचा किसमें से हमारे पास, हमारे पास बचा किसमें से नब्बे डिग्री, या लेफ्ट है राइट है, यानी दायां, दाएं ओर से हमारे पास नब्बे डिग्री बचा हुआ है। तो हमें यहाँ पे था ये, यहाँ से जीरो डिग्री पूर्व था, यहाँ से नब्बे डिग्री चला ये, direction क्या हो गई तो यहाँ पे देखिए आप पूर्व है तो क्या हो गई दक्षिण। इस प्रकार से आप क्वेश्चन को आगे बढ़ा के सोल्व। प्रशांत व सुशांत पूर्व दिशा से पैंतालीस का कोण बनाते हुए क्रमशः दक्षिण पूर्व व उत्तर पूर्व दिशा में आठ पैंतालीस डिग्री का कोण बनाते हुए प्रशांत व सुशांत पूर्व पैंतालीस का कोण बनाते हुए क्रमशः दक्षिण व पूर्व दिशा में आठ मीटर व पंद्रह मीटर चलते हैं। तो बताओ अब वह दोनों के मध्य की दूरी कितनी होगी? दोस्तों ऐसे पढ़ चुके हैं हम, ऐसे क्वेश्चन आए इसमें, ऐसे कई सारे क्वेश्चन आप सोल्व कर चुके हैं और उनको सोल्व करेंगे। कभी कभी ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं दोस्तों, जैसे ये लिखे हुए हैं हमारी क्लास, मैंने कई सारे क्वेश्चन बता दिए आपको, कंसेप्ट बताए, कई क्वेश्चन थे। तो आप इन क्वेश्चंस को सोल्व कैसे करेंगे? जैसे बहुत सारा इसमें ऐसे लिखा हुआ, कोई व्यक्ति बार बार ही तो बाय ऑप्शन सोल्व करते हैं इसको। मेरा मुंह दक्षिण दिशा की ओर है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्रमशः रहने से मेरा मुंह उस दिशा में होगा। आपको ये देखना है, आपको के अंदर ये देखना है कि ऐसे कौन से हैं जिसके अंदर कुछ भी नहीं बचता। अगर हम काट के देखते हैं इसको, कुछ भी नहीं बचता है। जैसे यहाँ पे बायां है, दायां है, बायां है, दायां है, बायां है, दायां बायां है, दायां है, दायां है, तो जिसको काटने पे हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा वो वही हमारा ऑप्शन होगा और वही हमारा सही आंसर होगा। जैसे यहाँ पे लिखा है, बाय the way मैं अब इसको काट के देख बता देता हूँ आपको। जैसे बायां है, बाएं को हम बाएं बाएं को दाएं से कैंसिल कर दिया बाय the way, फिर मैंने बाएं या फिर बाएं को बाएं से कैंसिल करके देख लीजिए आप। यहाँ पे अगर हमने इसको कैंसिल करते हैं ये देखिए बाएं से बाएं कैंसिल, दाएं से दाएं कैंसिल, बाएं से बाएं कैंसिल किया, तो बाएं से दाएं कैंसिल नहीं हो सकता है, दोनों नहीं हो रहे कैंसिल, ये हमारा ऑप्शन ये वाला नहीं है। फिर यहाँ पे देखो बाएं से बायां कैंसिल किया, दाएं से दायां कैंसिल किया, दाएं से दायां कैंसिल किया, बाएं से दायां कैंसिल हो रहा है, को भी हम छोड़ सकते हैं। यहाँ से देखो भी बाएं से बायां, दाएं से दायां कैंसिल किया, बाएं से बायां कैंसिल किया और दाएं से दायां कैंसिल किया। देखो जो ए वाला ऑप्शन है हमारा, इसके अंदर देखिए आप कुछ भी नहीं बचा हुआ है, यानी बाएं से बाएं, दाएं से दाएं कैंसिल किया। इस प्रकार से जो ये हमारी छोटी सी एक ट्रिक है, ट्रिक भी कह सकते हैं और हमारा एक क्वेश्चन करने का सही तरीका भी है, करके हम इजीली आंसर दे सकते हैं। तो हमारा ऑप्शन क्या हुआ है यहाँ पे, ए हमारा ऑप्शन है। दोस्तों कई बार क्वेश्चंस में ऐसा होता है कि ए क्वेश्चंस लिखा हुआ है हमारा आर पी के उत्तर में, ये इस प्रकार के कंसेप्ट देखिए आप, एक आदमी अपनी कार पचास किलोमीटर पूर्व दिशा की ओर चलाता है और वह दाएं ओर घूमा और तीस किलोमीटर गया, फिर वह पश्चिम की ओर घूमा और दस किलोमीटर गया, तो वह प्रारंभिक स्थान से बहुत सारे दस क्वेश्चन किए थे ऐसे, मैंने आपको दस क्वेश्चन बताए थे, फिर भी आप देखिए एक आदमी अपनी कार से पचास किलोमीटर पूर्व, कोई बात नहीं इसको चलाते हैं पचास किलोमीटर, एक आदमी अपनी कार से पचास किलोमीटर पूर्व दिशा में चलाता है, यहाँ पे पूर्व दिशा में आया है, पूर्व दिशा में और पूर्व दिशा की ओर चलता है, वह दाएं ओर मुड़ता है। दोस्तों मैंने बताया था आपको जो लेफ्ट हैंड है, हमारे दोनों हैंड ये राइट है, राइट का यूज बिल्कुल नहीं करना है, लेफ्ट हैंड है इसको करना है। तो लेफ्ट हैंड में मैंने आपको बताया था कि लेफ्ट हैंड को किस प्रकार से रखना है। लेफ्ट हैंड में जो हथेली होती है, हथेली को राइट साइड बोलते हैं, और जो ये स्किन होती है ये हमारी लेफ्ट साइड है, इसको इस प्रकार से रखते हैं। जैसे हमने इसको रखा, ये हमारा लेफ्ट हो गया, ये हमारा राइट हो गया। वो क्या बोलता है इसके अंदर, वह दाएं ओर घूमता है और तीस किलोमीटर गया, तो अब वो यहाँ का दाएं का दाएं नीचे है, ये दाएं ओर घूमा और यहाँ पे कितना चला वो तीस किलोमीटर दाएं ओर चला, ये तीस किलोमीटर, ठीक है। फिर वह पश्चिम की ओर फिर वह पश्चिम की ओर घूमा और दस किलोमीटर चला। अब दोस्तों पश्चिम की ओर, ये पूरब है, ये दक्षिण हो गया, इस प्रकार से घूमा और इस चला दस किलोमीटर।
अब वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? देखो बहुत ही मस्त क्वेश्चन आया ये वाला क्वेश्चन, बहुत ही मस्त। यहाँ से यहाँ तक पचास, ये तीस है और ये कितना हो गया, दस हो गया। अब ये प्रारंभिक स्थान से कितनी पर है? ये प्रारंभिक स्थान इसका ये इस प्रकार से। अब यहाँ से यहाँ तक इस प्रकार से सेट करते हैं, प्रकार से देखिए ये यहाँ से यहाँ तक दस किलोमीटर, ये भी यहाँ से यहाँ तक दस किलोमीटर गया, और ये यहाँ से यहाँ तक तीस किलोमीटर था। ये वाली जो दूरी है यहाँ से यहाँ तक तीस, बाकी इधर जो बची है ये कितना बचा है इधर चालीस किलोमीटर, टोटल पचास किलोमीटर है, ये दस किलोमीटर ये हो गया, ये वाला जो भाग है चालीस किलोमीटर हुआ, ये तीस तीस किलोमीटर हो गया। तो वो पूछ रहा है कि इसकी दूरी क्या है। दोस्तों अब यहाँ पे हमारे पास एक एंगल बन गया, देखिए आप यहाँ पे एक छोटा सा स्पेशली एक एंगल बना हुआ है, ये एंगल बन गया नब्बे डिग्री का, ये आपको एक समकोण त्रिभुज बन गया। यहाँ पे देखिए आप एक समकोण त्रिभुज बना हुआ है। दोस्तों समकोण त्रिभुज के अंदर इसको सोल्व करने के लिए एक थ्योरम होती है, पाइथागोरस थ्योरम है, का यूज के अंदर बताया जाता है कर्ण का स्क्वायर, एक फॉर्मूला होता है कर्ण स्क्वायर इक्वल टू लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ये वाला फॉर्मूला होता है। इसके वाले फॉर्मूले आप इस प्रकार के एंगल बन जाते हैं, इस प्रकार की सिचुएशन आ जाती है जहाँ पे नब्बे डिग्री ये वाला जो भाग होता है इस वाले भाग को कर्ण कहते हैं। कर्ण हमें बड़ी लेंथ भुजा होती है, सबसे कर्ण बोलते हैं। बाकी कर्ण के सामने नब्बे डिग्री कहने का मतलब ये है कि नब्बे डिग्री के सामने की होती है, क्या बोलते हैं, कर्ण कहते हैं। ये हमारा कर्ण हुआ, ये इसका आधार हुआ, का आधार हो, आधार ये भी है, आधार है का लंब है, लंब यानी लेंथ होती है वही इसका लंब है। इस प्रकार की जो सिचुएशन बनती है किसी के अंदर हमारे, तो उसके लिए इस वाले फॉर्मूले का यूज करेंगे। इससे आप कर्ण निकाल सकते हैं, लंब निकाल सकते हैं, आधार निकाल सकते हैं। यानी कि इसमें से आपको दो सिचुएशन जाएगी, उसके बाद तीसरी आप कैलकुलेशन करके सोल्व कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या दिया हुआ है, इसका लंब यहाँ से यहाँ तक इसका लंब है का स्क्वायर प्लस यहाँ से यहाँ तक चालीस है, चालीस का स्क्वायर दोस्तों तीस का स्क्वायर नौ हो गया और चालीस का स्क्वायर सोलह सौ हो गया, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो पच्चीस हो गया। तो कर्ण का स्क्वायर इक्वल टू पच्चीस। जैसे ही आप इसका स्क्वायर हटाएंगे दोस्तों, इसका स्क्वायर हटाने के लिए जैसे ही आप स्क्वायर हटाते हैं तो इस पर साइन लग जाता है अंडर रूट का। पच्चीस वर्गमूल निकाला हमने, तो वर्गमूल पचास हुआ, पचास किलोमीटर आया। वो यहाँ से यहाँ तक की सीधी दूरी हुई, यानी कि ये आंसर है इसका पचास किलोमीटर, और ये सीधी है इसकी। जिस स्थान पर ये रुका हुआ है यहाँ से यहाँ तक की के पास सीधी दूरी कितनी आई, सीधी दूरी हमारे पास पचास किलोमीटर है। समझ में आया होगा दोस्तों, मुझे लगता है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे हमने आपने मैथमेटिक्स में कोई इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल टेंशन नहीं करने का इसमें। अब ये देखिए कितनी बार घूम रहा है इसको। राजू उत्तर की ओर मुंह करके खड़ा है और ये बीस किलोमीटर चलता है उत्तर में, फिर ये दाएं ओर घूमा और बीस किलोमीटर चला, फिर ये दस किलोमीटर फिर चल रहा, देखिए दोस्तों ये, फिर ये बीस किलोमीटर चलता है और फिर दस किलोमीटर उत्तर पूर्व दिशा में चलता है, उत्तर पूर्व दिशा में चलता है। फिर वह अपनी दाएं ओर और बीस चलता है, फिर वह अपनी दाएं ओर घुमा और बीस चलता है, और फिर वह अपनी बाएं ओर घुमा और बीस किलोमीटर चलता है। अब राजू का मुंह दिशा में है। दोस्तों देखिए आप कितनी बार घूम रहा है, डरने की जरूरत ही नहीं है, कितनी बार घूमे पूरे दिन ही घूमता रहे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला हमारा। हमें तो सिर्फ हमारी कंसेप्ट पे ध्यान देना है, हमें किस प्रकार से हमारे कंसेप्ट को सोल्व करना है। आपको किसी भी direction में उसका मुंह हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप ये देखेंगे दोस्तों, आपको देखना है आप का रवैया क्या है उसके प्रति, आपकी मानसिकता क्या बनाई रखी है आपने। किसी क्वेश्चन देख के अगर आपकी मानसिकता गलत होती है तो आप निश्चित तो गलत करेंगे, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, उसको देखना, उसको समझने की कोशिश करना है। आपके पास कंसेप्ट है किसी भी दिशा में, यहाँ पर लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट का इसमें लेफ्ट राइट नहीं किया है तो कोई टेंशन नहीं है, और भी इजी हो गया। लेफ्ट राइट नहीं होता है वो और अच्छा आ सकता है अच्छे से। उत्तर दक्षिण उत्तर उत्तर दक्षिण, ये पूर्व, ये पश्चिम। दोस्तों बहुत आसान है, उत्तर दक्षिण मैंने आपको बताया था। पूर्व दिशा के पूर्व दिशा होती है या उत्तर दिशा के उत्तर दिशा से जो घड़ी की दिशा होती है वहाँ पे पूर्व होता है, और एंटी क्लॉकवाइज direction होती है वहाँ पे पश्चिम होता है। ये बात हम बहुत पहले कर चुके हैं। अब मुझे लगता है आप लोगों ने कर भी लिया होगा। कितना आंसर आया इसका, कौन सा आंसर है दोस्तों बताओ। या जब तक मैं कंसेप्ट बता रहा था आपने क्वेश्चन कर लिया होगा तो आपको समझ में भी आया होगा कैसे करना है इसको। तो इसके अंदर राजू उत्तर की ओर मुंह करके खड़ा है, ये राजू को खड़ा कर देते हैं हम। राजू साहब है का मुंह उत्तर दिशा में है, ये है, और मुंह करके बीस किलोमीटर चलते हैं। यहाँ से बीस किलोमीटर चलते हैं, बीस किलोमीटर चलता है। फिर वह अपनी दाईं ओर घूमा, अपने दाएं ओर घूमा और बीस किलोमीटर। अब ये देखिए, ये इस प्रकार से रखेंगे तो ये इसका दायां हो गया, ये वाला जो बाघ हथेली वाला है इसको राइट बोलते हैं, ये इसका बायां हो गया। अब ये यहाँ से बाएं ओर घूमा और कितना चलता है, बीस किलोमीटर चलता है। यहाँ से फिर दस किलोमीटर उत्तर पूर्व दिशा में चलता है। उत्तर पूर्व दोस्तों, अब उत्तर पूर्व में चलाना है आपको। यहाँ इस प्रकार से देखिए, ये हमारी दिशा है, उत्तर है, उत्तर है, ये दक्षिण पूरब है, पश्चिम। यहाँ से ये सीधा तो पूरब था, अब ये चल रहा है, आप यहाँ से देखेंगे ध्यान से, इस प्रकार से बना के देख सकते हैं आप, अगर समझ में नहीं आता है तो। ये उत्तर पूर्व दिशा की बात कर रहा है, ये उत्तर है, ये पूर्व है, इन दोनों के बीच दिशा में ये यहाँ से इस प्रकार से चला, ये यहाँ से इस प्रकार से चला, कितना चला है देखिए आप, यहाँ से उत्तर दिशा में चलता है दस किलोमीटर, ये दस किलोमीटर उत्तर दिशा में चल के यहाँ पे पहुंचा। समझ में आया? यहाँ से उत्तर दिशा में गया, फिर दाएं ओर मुड़ा और यहाँ से किस दिशा में जा रहा है ये उत्तर पूर्व। अब आपको कैसे पता लगेगा उत्तर पूर्व, तो इस प्रकार का साइन बना सकते हैं आप। उत्तर पूर्व दिशा में यहाँ तक पहुंचा, यहाँ तक पहुंचने के बाद पता चलता है, और वो फिर अपनी दाईं ओर घूमा, अपने दाएं ओर वापस यहाँ पर रखेंगे हाथ, और इसका दायां है, इसका दायां ये है, ये लेफ्ट राइट साइड है इसकी, दायां का मतलब है इसका राइट साइड है। यहाँ से से राइट साइड में घुमा और अपनी दाएं ओर दिशा में चलता है, और फिर मैं अपनी दाएं ओर घुमा और भी यहाँ से यहाँ तक इधर चलता है।
बिल्कुल आप देखिए बहुत शानदार तरीके से, जैसे उसने कहा हम वैसे ही चला रहे इसको। फिर वह अपनी दाएं ओर घूमा और बीस, फिर वह अपनी ओर दाएं ओर, फिर अपना अपनी दाएं ओर घूमा और बीस किलोमीटर चलता है। यानी बीस किलोमीटर दो बार चल रहा है, एक तो यहाँ पे बीस किलोमीटर रहा है और फिर अपनी दाएं ओर घूमा और बीस किलोमीटर फिर चला। तो अब इसका दायां, वापस इसका दायां, ये इधर दायां है इधर बायां है, ऐसे हाथ रखा हमने, इस प्रकार से ये चला, दाएं ओर घूमा और फिर चला बीस किलोमीटर फिर चलता है, दाएं ओर घूमा बीस दाएं, और फिर वह अपनी बाएं ओर, फिर अपना बाएं ओर घूमा और बीस किलोमीटर चलता है। अब बाएं ओर तो लेफ्ट साइड को लिया हमने दोस्तों, इस प्रकार से लेफ्ट हैंड को ही लेंगे हम, लेफ्ट हैंड का यूज करेंगे। तो लेफ्ट हैंड को कैसे लिया, हम हमेशा ऐसे ही ले रहे थे, ऐसे नहीं लेना है इसको, लेफ्ट हैंड को ऐसे लेना है, तो अभी भी ऐसे ही लेंगे। जैसे हमने इसको ऐसे लिया तो ये इधर राइट हो गया और नीचे इसका लेफ्ट हो गया, समझ में आ रहा आपको? तो अब हम इसको ऐसे लेंगे तो ये हमारा बाएं ओर मुड़ने का मतलब है लेफ्ट साइड में नीचे की ओर, तो बाएं ओर मुड़ के अब ये हमें बाएं ओर मुड़ता है, बाएं ओर घूमता है और बीस किलोमीटर चलता है, ये वापस इधर चलता है। तो अब राजू का मुंह किस दिशा में है, अब आपको बताना है कि राजू का मुंह किस दिशा में है। तो दोस्तों हमारा सीधा सीधा सा जवाब है, यहाँ घुमा है, यहाँ पे अगर ऐसा साइन बना के देखेंगे आप, वापस यहीं पे इस प्रकार से साइन बना के देखेंगे, हमने वापस इस साइन बनाया और अब पता करना है कि किस दिशा में है। तो आपको पता है ये वाली दिशा कौन सी दिशा क्या है इसमें, जैसे यहाँ पे आप ये वाली दिशा है इसकी दिशा, ये आपकी दक्षिण, इसकी उत्तर दिशा और ये यहाँ पे पश्चिम। अब आप खुद ही पता लगा सकते हैं, आपका आंसर आपके सामने है, पूर्व और दक्षिण के बीच में है। ये इसका आंसर क्या हो गया, दक्षिण, क्या हमारा दक्षिण पूर्व। अब इसका मुंह किस दिशा में है, दक्षिण। दोस्तों क्वेश्चन को देखकर डरने की जरूरत नहीं, क्वेश्चन में बिल्कुल आप अपने कंसेप्ट पे जाइए कि जो आपके कंसेप्ट है कंसेप्ट में जाइए उस और वहाँ पे अच्छे से समझिए किस प्रकार से आपको क्वेश्चन करना है। बाकी इनके कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस direction का अर्थ direction ही होता है। direction का अर्थ होता है कि भाई आपको दिशा के बारे में पूरी तरह से जानकारी होना चाहिए।
अब दिशा के बारे में हमें पूरी जानकारी मिलेगी और हम कंसेप्ट देख के समझते हैं। मुझे नहीं लगता है कि आपको direction में प्रॉब्लम हो सकता है। नेक्स्ट देखिए इसका आगे क्वेश्चन को, तो दोस्तों यहीं पे इसके हुए पूरे इस प्रकार से मेरा रैंकिंग का रैंकिंग वाले जो एमसीक्यू क्वेश्चन है क्वेश्चंस को भी आप निश्चित देखेंगे। अगर आपने नहीं देखा है तो उसके मैंने सी वन सी भागों में बताया है रैंकिंग को, उसको आप निश्चित करेंगे। और इसके बाद आप direction को देखेंगे, direction के दोनों को अच्छे से देखिए। इसमें मैंने एंगल वाले कंसेप्ट बताए, direction वाले बताए, लेफ्ट राइट वाले बताए। अब इसके अंदर कुछ जैसे इसमें नहीं है हमारे पास उसके, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, आप अगर करेंगे मैं आपको बताता हूँ। देखिए आप नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन वाले में यहाँ से मैं कराता हूँ। ये जो एंगल वाले थे इसी के अकॉर्डिंग एक मैंने आपको कंसेप्ट बताया था, वो था परछाई वाला। परछाई वाले क्वेश्चन को आप इजीली कर सकते हैं, बस आप उसके अंदर देखना था। मैंने एक डायग्राम मेंटेन किया था, उसके अंदर बताया था पे हमेशा पूर्व दिशा में ही होता है। ये पूर्व दिशा है और ये इसकी पश्चिम, पूर्व और पश्चिम दिशा एक दूसरे अपोजिट direction, दिशा और पश्चिम दिशा एक दूसरे की अपोजिट। सूर्य हमेशा दिशा से उदय होता है और पश्चिम तक जाता है। हमेशा हमें सनराइज होता, यहाँ से सनराइज होता है और इस प्रकार से direction है, direction दक्षिण, यहाँ से यहाँ तक सन जब आता है इस प्रकार से यहाँ पे पहुँचता है, यहाँ पे पहुँचता है, सेट हो जाता है, यहाँ पहुँच।
प्रकार से पूर्व से लगा के पश्चिम तक दोस्तों कभी भी उत्तर दिशा के अंदर सन नहीं जाता है। हमारे इंडिया के अंदर तो कम से कम इस direction में कभी भी आपको सन नहीं नजर आएगा, सन आपको इसी direction में दिखाई देगा। यहाँ से आपको ये देखना है कि पर जो रिफ्लेक्शन होता है हमेशा अपोजिट direction में होता है। किसी भी पर्सन के बारे में बात करें, कोई भी कोई भी व्यक्ति है, एक स्पेशली व्यक्ति दिखाई दे रहा है, अब ये है यहाँ पे खड़ा हुआ है, ऐसे आप प्रकार का कोई व्यक्ति है ये खड़ा हुआ है, राजा महाराजाओं महाराजाओं ये ऐसे लगे रहते हैं कवच। क्या है कि जब इसका सनराइज होता है, यहाँ पे जैसे होता है लाइट्स लाइट्स की वजह से यहाँ पे इसका रिफ्लेक्शन यहाँ पे इसका रिफ्लेक्शन कहने का मतलब ये है, कोई भी लाइट्स होती है, सन है, अपोजिट direction अपोजिट direction के अंदर इसका रिफ्लेक्शन बनता है। रिफ्लेक्शन हमेशा अपोजिट बनता है। तो कोई भी बॉडीज है, कोई भी सब्जेक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट के अंदर यहाँ से सन की वजह से हमेशा रिफ्लेक्शन अपोजिट direction में बनेगा। इसका मतलब ये है जब यहाँ पे कोई बॉडी रखी हुई है और इसके अंदर राइज हो रहा है, टाइम देखिए आप, का टाइम होता है सात बजे लगभग छः पचपन, छः चौवन, छः पचास इस प्रकार से उदय होता है। दोस्तों मैं मानता हूँ सन अच्छी तरह प्रकाश फैलाना शुरू होता है तो सात बजे के बाद, यानी सात बजे बाद में आप सन की लाइट को देखिए और यहाँ से जो रिफ्लेक्शन रहेगा वो बिल्कुल आपको प्रकार से दिखेगा। यहाँ सन का रिफ्लेक्शन अपोजिट इधर रहेगा समय, यानी यहाँ पे बारह एक बजे तक का जो टाइम होता है, एक बजे तक का टाइम है, समय आपका में रहेगा, यानी एक बजे से पहले पहले, यानी सात बजे सात बजे लगा के आप देखिए बारह बजे तक का जो समय होता है के अंदर जितनी समय सात से बारह के बीच होता है समय वो भी रिफ्लेक्शन बनेगा। समय जो रिफ्लेक्शन बनेगा हमेशा दिशा में बनेगा, यानी कि इस समय जब सूर्य रहेगा यहाँ पे सात से बारह के बीच में, इसका जो रिफ्लेक्शन होगा वो हमेशा उत्तर पश्चिम दिशा में ही होगा। ये देखिए उत्तर पश्चिम, जब सन यहाँ रहेगा इस वाले इस वाले भाग का अपोजिट भाग ये वाला भाग है, इसका अपोजिट भाग ये है, इसका अपोजिट भाग ये है। दोस्तों जब यहाँ पे इस समय के बीच में सात से बारह या एक बजे के बीच में रहेगा, बारह तीस तक के बीच में बताना चाहूँगा आपको, तो उस समय जो रिफ्लेक्शन है वो रिफ्लेक्शन आपका इस बॉडी का इस बॉडी का रिफ्लेक्शन इस वाले अपोजिट भाग में ही रहेगा। इसके बाद का जो समय है पाँच बजे का जो टाइम रहेगा हमारा यहाँ से, यानी कि दो बजे के दो से पाँच बजे हमारा टाइम रहेगा। स्पेशली आप यहाँ से देखेंगे दो बजे से पाँच बजे का जो टाइमिंग पीरियड है आपका, इस आपका रिफ्लेक्शन वाली बॉडी का उत्तर पूर्व का देख सकते हैं, यानी कि इसका अपोजिट भाग है उत्तर पूर्व, यानी बिल्कुल इस वाले समय पे फिक्स टाइम पे बिल्कुल उत्तर direction में है। पूर्व में सूर्य उदय होगा उस समय आपका रहेगा पश्चिम में रिफ्लेक्शन। समझ में आ रहा आपका? इस प्रकार से आप रिफ्लेक्शन क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। परछाई संबंधी इस कंसेप्ट को देख के आप परछाई संबंधी कर सकते हैं। से ये रिफ्लेक्शन के क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो सकते हैं। टॉपिक क्लियर हो गया क्या परीक्षण वाला। दोस्तों आज की क्लास यहाँ तक ही है, इसके बाद कल इसी देंगे।